जुलाई 2020 को Corinna Smith नाम की एक महिला अपने घर से अपने पड़ोसी के घर भागती हुई जाती है और अपने पड़ोसी से कहती है कि मुझे लगता है मैंने उसे मार डाला। आखिर ये महिला किसके बारे में बात कर रही थी और इसने ऐसा क्या किया? बेशक ये सब हम सभी जानेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है उदित और आप देख रहे हैं mysterious File का एक बहुत ही धमाकेदार एपिसोड। इस केस की शुरुआत 14 जुलाई 2020 को इंग्लैंड के चेशायर नेस्टन में होती है, जहां उनसठ साल की Corinna Smith नाम की महिला अपने इक्यासी साल के पति माइकल के साथ रहा करती थी। इन दोनों की ये शादी उस वक्त हुई जब Corinna 20 साल की और माइकल तकरीबन 40 से अधिक साल का था। इस केस के बारे में जानने के बाद मैंने माइकल की कुछ तस्वीरों को ढूंढने की कोशिश की, लेकिन नेट पर उसकी कोई भी तस्वीर क्लियर मौजूद नहीं है। माइकल इक्यासी साल का था, इसलिए उसकी तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं रहा करती थी, इसलिए Corinna ही उसकी देखभाल करती थी। इन दोनों की एज में काफ़ी डिफरेंस था, इसलिए Corinna को उसकी देखभाल करने में कोई तकलीफ नहीं होती थी। शादी के बाद इन दोनों का माइकल जूनियर नाम का एक बेटा हुआ, तो वहीं Corinna के पिछले रिश्ते से एक लड़का और एक लड़की थे। लेकिन Corinna के लिए दुख की बात यह थी कि 2007 में उसके बेटे क्रैग ने 25 साल की एज में अपनी जान ले ली। अपनी मौत से पहले क्रैग किसी व्यक्ति पर हमला करने के आरोप में जेल जा चुका था। इस हमले के बाद क्रैग परेशान रहने लगा और उसने अपनी मां से रोते हुए कहा कि जिस आदमी पर मैंने हमला किया था वो एक दरिंदा था और उस दरिंदे ने मुझे गलत तरीके से छुआ था। ये सुनकर Corinna ने उससे कोई और सवाल नहीं पूछा और उसकी इस बात को मान लिया कि हाँ, वो आदमी एक दरिंदा था। और इसके कुछ समय बाद क्रैग ने अपनी जान ले ली। उस दिन ये परिवार व्याकुल हो गया और उनके पास बस एकमात्र एक्सप्लेनेशन था कि जिस आदमी पर उसने हमला किया था और जो उसने बताया उसके बीच कुछ तो रिलेशन है। Corinna का माइकल के साथ तब ये रिश्ता बना जब वो तकरीबन 20 साल की थी और जब वो अपने बच्चों की ज़िंदगी में माइकल को लाई थी। इन दोनों का ये रिश्ता सही था जब तक कि इनकी उम्र समय के साथ नहीं बढ़ी। उम्र बढ़ने के साथ कुछ चीज़ें बिगड़ने लगी, लेकिन इन सब के बाद भी उसने माइकल की देखभाल करना नहीं छोड़ा जब तक कि 14 जुलाई 2020 का वो दिन नहीं आया। Corinna को जानने वाले लोगों का कहना था कि उसका कुछ टाइम से कुछ अजीब बिहेवियर हो गया था, जो गुस्से में थी।
और परेशान रहने लगी थी, क्योंकि उससे उसकी बेटी ने कुछ ऐसी भयानक बात का खुलासा किया जिसे उसने और अपने मर चुके भाई दोनों ने अपने सौतेले पिता माइकल के हाथों एक्सपीरियंस किया था। Corinna की बेटी ने उसे बताया कि जब वे दोनों छोटे थे तो माइकल ने उन दोनों का फ़ायदा उठाया और उन दोनों को गलत तरीके से छुआ था। जब Corinna ने अपनी बेटी के मुंह से इस बात को सुना तो वो अपने बेटे की उस बात को याद करने लगी जो उसने उसे मरने से पहले बताया कि जिस पर उसने हमला किया था वो एक दरिंदा था जिसने उसे गलत तरीके से छुआ, और वो ये सोचने लगी कि अगर उसने अपने बेटे से ज़्यादा बात की होती तो वो भी अपने साथ हुई हर बात को खुल के बताता और माइकल ही वो दरिंदा है इस बात का खुलासा कर देता। इसके बाद 14 जुलाई की सुबह Corinna को गुस्से में और काफ़ी परेशान देखा गया, जो अंदर ही अंदर गुस्से से जल रही थी। उस दिन Corinna करीब सुबह 10 बजे बाहर से अपने घर पे लौटी। घर पे आते ही उसने एक बाल्टी और तीन किलो चीनी ली जो उसने अभी खरीदी थी। इसके बाद उसने काफ़ी बड़ी मात्रा में पानी को उबालना शुरू कर दिया और उस पानी में तीन किलो चीनी को डालकर अच्छे से उबालकर मिक्स कर दिया। ये सब करने के बाद Corinna उस कमरे में गई जहां माइकल गहरी नींद में सो रहा था, जिसके पास जाकर Corinna खड़ी हो गई। माइकल इस बात से अनजान था कि उसकी पत्नी उसके ऊपर खौलती हुई चीनी से भरी बाल्टी को लेकर खड़ी है। इसके बाद गुस्से से भरी Corinna ने उस पर खौलते हुए पानी चीनी के मिश्रण को माइकल के ऊपर डालना शुरू कर दिया, जिसके डलते ही माइकल की चीख निकल गई और वो बुरी तरह दर्द से कराने लगा। उस खौलते हुए पानी के डलते ही माइकल के शरीर की खाल गलने लगी और उसके हाथों की खाल उधड़ गई, जिससे उसे असहनीय दर्द होने लगा क्योंकि ये जलन बर्दाश्त से बाहर थी। इसके बाद Corinna भागते हुए अपने पड़ोसी के घर पहुंची, जिसे वो जानती तक नहीं थी, और वहां जाकर पड़ोसी के दरवाजे को तब तक पीटती रही जब तक कि उसने आवाज़ देकर दरवाज़ा नहीं खोला। दरवाज़ा खुलते ही उसने पड़ोसी को बताया कि मैंने क्या किया और कहा कि मैंने उसे बहुत चोट पहुंचाई और मुझे लगता है कि मैंने उसे मार डाला। ये सब सुनते ही पड़ोसी ने तुरंत पुलिस को कॉल किया और उन्हें सारे कांड के बारे में बताकर जल्दी आने को कहा। इसके बाद पुलिस पैरामेडिक्स के साथ वहां पहुंची और जैसे ही वो घर में दाखिल हुए उन्होंने देखा कि माइकल बिस्तर पर असहनीय दर्द के साथ चीख रहा है।
जिसके शरीर और हाथ की खाल छिल गई है। इसके बाद माइकल को तुरंत हॉस्पिटल भेजा गया और Corinna को अरेस्ट कर लिया गया, जिसके बाद उसे पुलिस स्टेशन ले गए और इस बीच अस्पताल में माइकल के घावों का इलाज किया गया और उसे कुछ टाइम तक इमरजेंसी सर्विस में रखा गया क्योंकि बॉडी काफ़ी जल चुकी थी और वो चीनी का पानी घावों के अंदर भर गया था। और जब Corinna से पूछताछ की गई कि उसने अपने पति के साथ इस भयानक घटना को अंजाम क्यों दिया, तो उसने बताया कि उसकी बेटी ने अपने साथ हुई इस घटना के बारे में बताया, जिसके बाद वो गुस्से में आ गई और अंदर ही अंदर गुस्से से जलने लगी, इसलिए मैंने ये सब किया। तो वहीं दो सप्ताह बाद माइकल की हालत और भी ज़्यादा खराब होने लगी और डॉक्टरों की काफ़ी कोशिश के बावजूद एक महीने बाद 18 अगस्त को माइकल की मौत हो गई। इसके बाद Corinna पर कत्ल का आरोप लगाया गया और ये ट्रायल 2021 में शुरू हुआ। Corinna ने कोर्ट में बताया कि उसकी बेटी ने उसे उस घटना के बारे में बताया जो उसके साथ माइकल ने की थी और Corinna ने अपने बेटे के बारे में भी बात की। इसके बाद Corinna की बेटी आगे आई और इस बारे में सबूत दिए। हालाँकि माइकल ने कभी कुछ किया था या नहीं, ये कोर्ट में कभी साबित नहीं किया जा सका और इस कत्ल को सही ठहराने के लिए इस कारण का इस्तेमाल नहीं किया जा सका। हालाँकि Corinna के वकील ने कोर्ट को ये समझाने की कोशिश की कि Corinna ने ये सब सोच समझ कर नहीं किया, बल्कि उससे ये सब गुस्से में हो गया। लेकिन अपोजिट वकील कोर्ट को ये समझाने में सफल हुए कि माइकल पर यह हमला बड़े ही प्लानिंग के साथ किया गया था, जिसके लिए उन्होंने कोर्ट को बताया कि जैसे कि तीन किलो चीनी खरीद कर लाना और लाकर पानी में उबालना, इन सब में काफ़ी समय लगा होगा। इसका मतलब है कि उसके पास सोचने समझने का काफ़ी समय था, बल्कि लोगों ने भी उसे एक दिन पहले गुस्से में देखा था। यानी इस बीच उसने माइकल को नुकसान पहुँचाने के लिए सबसे बुरे तरीके को सोचा, जिससे उसकी मौत हो गई। वहाँ के चीफ इंस्पेक्टर पॉल ने कहा कि Corinna ने अपने पति को इतने दर्दनाक और क्रूर तरीके से मार डाला और उन्होंने कहा कि जब वो सो रहा था और उस पर खौलता हुआ पानी फेंकना काफ़ी भयानक है और वो भी पानी में तीन किलो चीनी मिलाने से पता चलता है कि उसे माइकल को कितने भयानक तरीके से नुकसान पहुंचाना था, जिससे माइकल को काफ़ी तकलीफ हुई। इस बीच माइकल के वकील ने कहा कि हम ये नहीं कह सकते और ना ही ये कह रहे हैं कि माइकल के ऊपर लगाए गए आरोप सच हैं या नहीं, लेकिन इस केस में Corinna का ये मुद्दा नहीं है, बल्कि उसने माइकल के बारे में इन आरोपों को सच मानकर इस घटना को अंजाम दिया और इन सब के बाद Corinna को दोषी माना गया और कोर्ट ने उसे 12 साल की जेल की सजा सुनाई। पुलिस ने कहा कि हमले के एक दिन पहले Corinna को अपने पति के बारे में फैली एक अफवाह पर गुस्सा और परेशान देखा गया, जिसे सच मानकर उसने इस घटना को अंजाम दिया। हालाँकि इस केस को लेकर सबका अपना अपना एक मत है, जैसे कि कुछ लोगों के लिए Corinna एक हीरो है जिसने अपने बच्चों की तरफ से बदला लिया। तो वहीं कुछ लोगों का मानना है कि उसने एक आरोप को सच मानकर एक निर्दोष व्यक्ति की जान ले ली और वो भी भयानक तरीके से। तो इस केस को लेकर आप लोगों का क्या मानना है, कमेंट करके बताएं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। Good bye.